अगर आप लोगों ने उससे अब तक नहीं देखा है तो अभी जाके देख लिजिए मुझे पता है कि वो वीडियो इतनी अच्छी नहीं बनी थी पर फिर भी आप सब लोगों का थैंक्स उस वीडियो को सपोर्ट करने के लिए और आज मैं नई वीडियो लाया हूँ जिसमें इस लैपटाप के बारे में मैं आपको अपना रिव्यू दूँगा जैसे कि आप सब लोगों को पता है कि मुझे इस लैपटाप को यूज करते हुए वन मत हो चुका है तो मैं आपको इसकी खामियो और पुसेस्सिंग के बारे में बताऊंगा अकॉर्डिंग टू बजय यह लैपटाप एक अच्छे चोईस है क्योंकि इसमें आपको कुछ फर्स्टें सेग्मेंट फीचर्स भी मिलते हैं जैसे कि USB-C टाइप पोर्ट एंड 4 टाइप SD काड डिडर यूस्वी सी टाइप पोर्ट जो नए फोन में पोर्ट आ रहा है इससे आप फोन को कनेक्टर सकते हैं फोर टाइप SD काड डिडर में आप फोर टाइप के SD काड यह रीड कर सकता है जैसे कैमरा SD कार, माइक्रो SD कार एंड एक्सक्टर और यह लैप्टाप गेमिंग के लिए भी बहुत अच्छा है जैसे कि आजकल जो गेमिंग का क्रेज है वो PUBG गेम का है जिसका एमिलिटर भी बहुत अच्छे से रन कर लेता है इसमें Call of Duty World War 2, Call of Duty Black Ops, Prototype, Fortnite जैसे गेम्स भी बहुत अच्छे से रन है आती है तो अभी मैं आपको PUBG मोबाइल इस पे रन करा के दिखाता तो अभी मैं आती है देखिए अप्लिक्स अदे है आई स्विट बड़ग देखिए लिए अबड़ कर दीएए एंप लग फिए वाग देखिए लिए लिए तो अभी के लिए हम इसे करते हैं बन और आगे बढ़ते हैं अपने वीडियो में ये और इसमें एप आफिस वर्क भी कर लेते हैं और इसमें बहुत से एप्स भी है जैसे मैं आपको भी दिखाता हूँ जैसे कि यहाँ पे पेंट 3D, Skype, Microsoft Edge, Microsoft Office इसमें जो Microsoft Office है वो आपका 2016 वर्जन है और अगर हम ओवराल देखा जाए तो यह लैप्टॉप एक बहुत अच्छा है बहुत अच्छी चोईश है क्योंकि इसमें आपको बहुत से फीचर्स भी मिलता था है मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में इसके लिए लिंक दे दिये हैं जहांसे आप इसको बाया कर सकते हैं अगर आपकी कोई टेक्निकल लिंक के पर रिगार्डिंग कोई क्वाइर हो तो नीचे कमेंट सेक्षिन में पूछने ना मैं अंसर देने की ट्राय करूंगा और ऐसा है बताना की वीडियो कैसे लगा और लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब और प्रेस देट पर आइकट तो अपडेटेटेट विदार न्यू वीडियो थैंक यू